Hello all, my name is Krish Naik and welcome to Krish Naik Hindi YouTube channel guys. So इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं CBOW, that is continuous bag of words, word to vec technique के बारे में। और अगर आपको पता नहीं है word2vec क्या होता है, it is nothing but it is a deep learning model that will convert word into vectors based on some feature representation. चलिए मैं अपना स्क्रीन शेयर करता हूं, क्या-क्या चीजों के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं हम लोग, ये समझने वाले हैं ये सारा CBOW जो है continuous bag of words word to vec model बनता कैसे है, स्क्रैच से, डेटा सेट कैसे डिवाइड होता है, और इसके लिए अगर आपको ये प्रॉपरली समझना है इसका ट्रेनिंग कैसा होता है ये डीप लर्निंग मॉडल का, तो आपको एक एटलीस्ट ANN का आइडिया होना पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे लेट्स कंसिडर कि मैं एक डेटा सेट का एग्जांपल लेता हूं, उसके बाद मैं बताता हूं आपको ये पूरा का पूरा मॉडल स्क्रैच से कैसा ट्रेन होता है। ठीक है, अब डेटा सेट में मैं लिख दिया हूं। ठीक है, लेट्स कंसिडर कि मेरे पास एक डेटा सेट है यहाँ पे, और ये डेटा सेट मैं ऐसे लिख देता हूं क्रिश। ठीक है, Krish name is related to related to data science, मैं ऐसे ही लिख दिया हूं कुछ। ठीक है, लेट्स कंसिडर कि मेरा पूरा जो डेटा सेट है वो यही डेटा सेट है। अब ये मेरा वोकैबुलरी हो गया पूरा का पूरा। ठीक है, दिस इज माय वोकैबुलरी. अब ये डेटा सेट में मैं स्पेसिफिकली एक CBOW word to vec model कैसे ट्रेन करता हूं वो आपको मैं दिखाता हूं। ठीक है, और ये आना काफी ज्यादा जरूरी है। देखिए word to vec model obviously Google के पास ऑलरेडी प्री ट्रेन्ड मॉडल है। ठीक है, हम लोग वो भी डायरेक्टली यूज करते हैं, कर सकते हैं, बट ये जानना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बैकबोन है आने वाले जो भी एडवांस वर्ड एम्बेडिंग टेक्निक समझने के लिए। ठीक है, अब ये मेरा पूरा का पूरा वोकैबुलरी हो गया, ये मेरा पूरा डेटा सेट है। लेट्स कंसिडर हम लोग पहली बात तो यहाँ पे जो इनिशियलाइज चीज करने वाले हैं वो होता है window size. So let's go ahead and initialize our window size. यहां पे मैं स्पेसिफिकली विंडो साइज बोलूंगा फाइव। मैं इंपॉर्टेंस बताता हूं ये विंडो साइज का है क्या। अगर आपको पता होगा जो जो ये विंडो साइज है, हम लोग इसको बेसिकली बोल सकते हैं फीचर रिप्रेजेंटेशन, फीचर रिप्रेजेंटेशन। ठीक है, फीचर रिप्रेजेंटेशन। क्यों फीचर रिप्रेजेंटेशन बोल रहा हूं? क्योंकि अगर आप मेरे पिछले वीडियो में देखे होंगे यहां पे जो 300 डायमेंशन आ रहा है, देखिए गूगल word2vec में बाय डिफॉल्ट 300 डायमेंशन है, तो वहां पे जब गूगल word2vec स्क्रैच से ट्रेन कर रहे होंगे तो वो जो विंडो साइज रखे होंगे ना वो 300 रखे होंगे। ठीक है, तो वो जो इंटायर विंडो साइज बता रहा है वो बेसिकली फीचर रिप्रेजेंटेशन कितना डायमेंशन है वो बता रहा है। ठीक है, और इन दोनों के रिलेशनशिप के हिसाब से ही जो भी वर्ड्स है, वोकैबुलरी है, उनके रिलेशनशिप के हिसाब से ही यहां पे वेक्टर्स बनेंगे आफ्टर ट्रेनिंग द मॉडल. ठीक है, तो ये मैंने विंडो साइज ले लिया है। ठीक है, अब पहले हम लोग डिस्कशन करेंगे कि हमारा डेटा सेट कैसे बनेगा। ठीक है, based on this window size. तो यहां पे मैं इनपुट डेटा ले लेता हूं और यहां मेरा आउटपुट डेटा ले लेता हूं, क्योंकि हमको भी एक डीप लर्निंग मॉडल ट्रेन करना है।
अब सिंस हम लोग ने विंडो साइज इक्वल टू 5 लिया है, तो मैं स्टार्टिंग का जो 5 वर्ड्स है, Krish name is name is related to 1 2 3 4 5, ठीक है, ये फर्स्ट 5 वर्ड्स लिया मैं, ठीक है। और इनमें से जो बीच वाला वर्ड होता है, जैसे ये इज आ गया, ये बीच वाला वर्ड, ये जो बीच वाला वर्ड है हम लोग इसको आउटपुट में लेंगे। तो यहां पे मैं लिख देता हूं इज, ठीक है। और बाकी जो इनपुट है Krish name, Krish name related to, ठीक है, वो हम लोग इनपुट में डालते हैं, क्रिश नेम रिलेटेड टू। मैंने यहां कैपिटल में लिखा है गाइस, इतना सीरियसली लेने की जरूरत नहीं है, इसको आप स्मॉल में भी ले सकते हैं, ठीक है, क्रिश नेम रिलेटेड टू। तो मेरा जो फर्स्ट इनपुट डेटा है वो बेसिकली ऐसे फॉर्म होता है। अब जो नेक्स्ट इनपुट डेटा होगा, राइट, तो ये मेरा फर्स्ट इनपुट डेटा हो गया। अब जो मेरा नेक्स्ट इनपुट डेटा होगा, हम लोग क्या करेंगे, एक स्टेप आगे जाएंगे, अगेन विंडो साइज 5 लेंगे, 1 2 3 4 5। अब जो बीच का वर्ड होगा वो बेसिकली होगा रिलेटेड, ठीक है, रिलेटेड। तो यहां पे जो रिमेनिंग वर्ड है वो है नेम इज टू डेटा, ठीक है। तो यहां पे मैं फिर से लिख देता हूं नेम इज टू डेटा। तो इनिशियली जो हमारा डेटा बनने वाला है वो बेसिकली इस तरीके से बनेगा, ठीक है। और सिमिलरली अगर मैं थर्ड सेंटेंस में जाऊं तो क्या होगा, फिर से मेरा एक और मूवमेंट आगे जाएगा, is related to data science. अब बीच वाला वर्ड जो होगा वो होगा टू, ठीक है। टू जो होगा वो मेरे आउटपुट में जाएगा और यहां पे जो होगा मेरा इज रिलेटेड Data Science, ठीक है। ये हो गया मेरा इनपुट डेटा। तो ऐसे जितना भी आपका बड़ा डेटा सेट हो, पहली बात तो जो आपका सुपरवाइज्ड मशीन लर्निंग, जो डीप लर्निंग मॉडल्स के लिए आपका डेटा सेट बनेगा वो इनपुट और आउटपुट के फॉर्मेट में बनेगा, वो यही टेक्निक स्पेसिफिकली यूज होता है। यहां पे मैंने बस एग्जांपल के लिए आपके लिए विंडो साइज कम लिया हुआ है, बट ये window size is nothing but it is representing the same feature representation जो यहां पे हम लोग ने डिस्कशन किया था, ठीक है। अब इतना जब हो जाता है, जो नेक्स्ट स्टेप होगा, ठीक है, ये हर एक वर्ड, अब देखिए यहां पे हमको पता है कितना वोकैबुलरी है, 1 2 3 4 5 6 7, 7 यूनिक वर्ड है। तो जो हमारा वोकैबुलरी साइज है ये ऑब्वियसली कितना है, 7 है। अब जब वोकैबुलरी साइज 7 है तो हम लोग क्या करेंगे, वन हॉट इंकोडिंग से हर एक वर्ड, हर एक वर्ड को ये 7 साइज के वेक्टर से डिफाइन कर देंगे, ठीक है। तो यहां पे जो फर्स्ट सेंटेंस में क्रिश का जो वर्ड है इसको रिप्रेजेंट हम लोग कैसे करेंगे वेक्टर के फॉर्म में, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7। इसका मतलब जो फर्स्ट वाला वर्ड है क्रिश वो 1 होगा, रिमेनिंग ऑल जीरोस होंगे, ठीक है। सिमिलरली जो नेक्स्ट वाला नेम, नेम वाला वर्ड होगा वो होगा 0 1 0 0 0 0 0, based on this same vectors. जहां पे क्रिश है वो 1 होगा, जहां पे नेम है वो 1 होगा, हाँ, ठीक है। सिमिलरली जो नेक्स्ट वाला वर्ड है रिलेटेड, तो हर एक वर्ड को हम लोग इस तरीके के वेक्टर से कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहां वाला जो है, अ, वो होगा 0 0 1 0 0 0 0, और जो लास्ट वाला है 2, it will be nothing but 0 0 0 1 0 0 0। तो इसका मतलब जो ये फर्स्ट सेंटेंस है उसका पूरा का पूरा वेक्टर इस तरीके से दिखता है, ठीक है। अब ये वेक्टर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही वेक्टर इनिशियली ट्रेनिंग में आपके डीप लर्निंग मॉडल में जाएगा, ठीक है। तो हर एक सेंटेंस का, हर एक वर्ड का इस तरीके के वेक्टर में कन्वर्ट होता है by using one hot encoding, ठीक है। अब CBOW में आपने अपना इनपुट ले लिया, आपने उसको वेक्टर में कन्वर्ट कर दिया, बट आगे का ट्रेनिंग कैसे होगा वो समझते हैं। तो CBOW के लिए हम लोग स्पेसिफिकली यूज करते हैं एएनएन, और इसको हम लोग बोलते हैं fully connected, fully connected neural network. तो हम लोग इसके बारे में बात करेंगे, फुल्ली कनेक्टेड neural network. अब ये CBOW में ये फुल्ली कनेक्टेड neural network क्या होता है? अब आपको पता है हर एक वर्ड को हम लोग 7 वेक्टर्स में, बेसिकली 7, uh, डायमेंशन वेक्टर में चेंज कर रहे हैं, राइट। तो जो आपका फर्स्ट लेयर होगा, जो आर्टिफिशियल neural network का, हम लोग ऐसे उसको डिफाइन करेंगे। तो ये आपका फर्स्ट न्यूरॉन, यहां पे जो है आपका 7 वेक्टर्स जाएंगे, ठीक है। सिमिलरली, अ, आपका इनपुट कितने वर्ड्स का है आपको पता होगा, इनपुट कितने वर्ड्स का, 1 2 3 4, राइट, 4 वर्ड्स का है स्पेसिफिकली। तो 4 वर्ड्स के हिसाब से आपके ये 4 इनपुट्स बनेंगे ऐसे, राइट। मैं और कॉपी पेस्ट कर देता हूं सो दैट आप लोग ये देख पाए। जस्ट अ सेकेंड। तो यहां पे मैं इसको सेलेक्ट करके पेस्ट कर देते हैं इधर, ठीक है। ये हो गया आपका तीसरा वाला, ठीक है। सेम तरीके से उसके बाद हम लोग फिर से पेस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, और ये हो गया आपका नेक्स्ट वाला। तो 4 हम लोग यहाँ बेसिकली लेंगे, ठीक है।
जो होगा सेवन डायमेंशन के हिसाब से। अब फर्स्ट लेयर, चलिए मैं जूम आउट कर देता हूं थोड़ा सा, ठीक है। फर्स्ट लेयर, तो ये फर्स्ट लेयर में स्पेसिफिकली ये जो क्रिश वर्ड है, तो क्रिश वर्ड हम लोग यहां पे देंगे, तो यहां पे हमारा जो ये इनपुट लेयर है, तो ये ऑब्वियसली इनपुट लेयर है। आपको ए एन एन के बारे में एटलीस्ट थोड़ा सा पता होना चाहिए गाइस। तो क्रिश जो वर्ड है वो बेसिकली रिप्रेजेंट होगा कैसे, one zero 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 zero, right. और जो नेक्स्ट वाला वर्ड है नेम, ठीक है, नेम वो रिप्रेजेंट होगा ऐसे जीरो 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 जीरो। और बाकी जो वर्ड्स हैं वो इस तरीके के रिप्रेजेंट होंगे, जैसे रिलेटेड हो गया, उसके बाद टू हो गया। <coughs> तो ये हो गया आपका इनपुट लेयर। अब जब आपका फर्स्ट हिडन लेयर में जाता है तो फर्स्ट हिडन लेयर का साइज क्या होना चाहिए, फर्स्ट हिडन लेयर का साइज होना चाहिए फाइव, राइट। मतलब एक हिडन लेयर, बट यहां पे आपके फाइव न्यूरॉन्स आएंगे, ठीक है। फाइव क्यों? क्योंकि जो आपका विंडो साइज है, विंडो साइज है वो फाइव है, राइट। तो उसके हिसाब से ये इनपुट फाइव होंगे। अब उसके बाद ये सारे के सारे इधर कनेक्टेड होंगे, राइट, ये सारे के सारे इधर कनेक्टेड होंगे पूरा का पूरा, राइट, सारा चीज कनेक्टेड होंगे, राइट। अब सिमिलरली ये भी कनेक्टेड होंगे पूरा का पूरा, उसके बाद ये भी कनेक्टेड होंगे। और ये क्या होता है, ये फॉरवर्ड प्रोपगेशन होता है, आपको पता होगा आर्टिफिशियल neural network में। ये भी कनेक्टेड है, ये भी कनेक्टेड है, राइट, और ये भी कनेक्टेड है, राइट। तो ये सारा का सारा कनेक्टेड है, राइट। और यहां पे बेसिकली क्या हो रहा है, हम लोग इनिशियलाइज करेंगे वेट्स, फॉरवर्ड प्रोपगेशन करेंगे, बैकवर्ड प्रोपगेशन करेंगे, राइट। बट अभी भी क्वेश्चन ये रहा कि आउटपुट लेयर में कितना बाकी होगा, राइट। आउटपुट लेयर में क्या आता है, तो आउटपुट लेयर में अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं, this will basically be my output layer, right. अब आउटपुट लेयर में क्या है, आपको आउटपुट कितने का इसका मिल रहा है, ठीक है। तो यहां भी आपका कितने नोड्स होंगे, one two three four five six seven. क्यों? क्योंकि हर एक आउटपुट का वैल्यू भी एक वेक्टर के फॉर्म में ही फॉर्म होगा, जो होगा seven vectors according to one hot encoding. उसके बाद ये कहां होगा, ये इसको इसको कनेक्टेड होगा, राइट, सारा का सारा कनेक्टेड होगा। तो यहां का जो लेयर है ये होगा सेवन क्रॉस फाइव, और यहां का जो लेयर है ये होगा फाइव क्रॉस सेवन, है ना। तो आप जस्ट इमेजिन करिए, जब आप फर्स्ट सेंटेंस दे रहे हैं क्रिश नेम रिलेटेड टू, तो ये बेसिकली आपका रिप्रेजेंट होगा इस कीवर्ड का, राइट। तो ये जो मेरा रियल वाई वैल्यू होगा, लेट्स से कि इस कीवर्ड, कीवर्ड है, तो वो बेसिकली इस तरीके से रिप्रेजेंट होगा, राइट। जब फॉरवर्ड प्रोपगेशन करेंगे तो वाई हैट कैलकुलेट होगा। वाई हैट कैलकुलेट करने में लेट्स से कि मेरे को कुछ वैल्यूज आ गए, लेट्स से point two five, point three three, zero one, zero zero zero. उसके बाद क्या होगा, हम लोग लॉस फंक्शन कैलकुलेट करेंगे। लॉस फंक्शन कैलकुलेट करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, y माइनस वाई हैट करेंगे और मेक श्योर करेंगे थ्रू बैक प्रोपगेशन इसको रिड्यूस करने का, राइट। अब जैसे जैसे लॉस कम होगा, ठीक है, फाइनल जो वैल्यू आएगा इसमें से, जब भी हम कोई इनपुट देते हैं हर एक नोड में ना, इसका जो आउटपुट आएगा will be based on this, based on this output, right. क्योंकि यहाँ पे जो हमारा विंडो साइज इक्वल टू 5 है, राइट, तो इसका जो एक आउटपुट है और जो भी हमारा एक वर्ड निकलता है उसका वेक्टर रिप्रेजेंटेशन किस फॉर्म में होगा, ये विंडो साइज के फॉर्म में होगा। तो लेट्स से कि क्रिश नेम रिलेटेड टू एक आउटपुट आ गया हमको, ठीक है, आउटपुट आ गया, तो वो आउटपुट स्पेसिफिकली क्या होगा, आउटपुट हमारा वेक्टर्स होगा, and this vector will be equal to the same dimension of the window size, right. अब वही हमको चाहिए, क्योंकि ये जो विंडो साइज हम लोग ने सेलेक्ट किए हुए हैं, जैसे एक क्रिश, राइट, इसका क्या वेक्टर होना चाहिए, ये बेसिकली विंडो साइज के हिसाब से वेक्टर होना चाहिए, राइट। तो ये क्रिश बेसिकली ऐसा डिटरमाइन हो जाएगा, ठीक है, पॉइंट टू है, पॉइंट नाइन थ्री है, पॉइंट फाइव है, पॉइंट फोर है, पॉइंट टू है, राइट। तो ये हो गया हमारा 5 डायमेंशन वेक्टर्स। और यही चीज हम लोग पिछले इसमें कर रहे हैं, राइट, इसमें भी यही कर रहे हैं ना। अगर आप यहाँ पे देखेंगे boy is getting converted into 300 dimension, क्योंकि हमारा विंडो साइज 300 डायमेंशन था, राइट। अब आप इतना में एटलीस्ट इमेजिन कर पा रहे हैं फॉरवर्ड और बैकवर्ड प्रोपगेशन होगा, लॉस रिड्यूस होगा, बट जो every output of the word, जो आउटपुट मेरे को मिल रहा है वर्ड, हर एक वर्ड का 5 डायमेंशन वेक्टर्स होगा, राइट, 5 डायमेंशन आपका वेक्टर होगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया हो। स्किप ग्राम, देखिए जो दूसरा वाला टेक्निक है, ये तो बैकवर्ड प्रोपगेशन हो गया और इस तरीके से पूरा का पूरा ट्रेनिंग हो जाता है। जो नेक्स्ट वाला टेक्निक है, जो उसको हम लोग बोलते हैं स्किप ग्राम। अब स्किप ग्राम के केस में क्या होता है, ये पूरा का पूरा neural network रिवर्स हो जाता है, पूरा रिवर्स हो जाता है। इसका मतलब जो आपका इनपुट है, मैं बताता हूं, बहुत ही इजी है। जो आपका एएनएन ट्रेन होगा वो बेसिकली होगा इस तरीके से कि ये जो होगा आपका वैल्यू, ये आपका इनपुट होगा, ये आपका आउटपुट होगा, ठीक है। और इनपुट के हिसाब से अगेन ये पूरा का पूरा neural network रिवर्स हो जाएगा, फॉरवर्ड बैकवर्ड प्रोपगेशन वैसे ही रहेगा, और फाइनली जो आपको आउटपुट मिलेगा will be based on this. अब आप इसमें इमेजिन करिए कि आपका आउटपुट का डायमेंशन क्या होगा, ठीक है, इतना ही आप बताइएगा, ठीक है, बाकी सब तो मैं यहां पर अच्छे से समझा दिया हूं, राइट। तो ये था पूरा का पूरा कंटिन्यूअस बैग ऑफ वर्ड्स के बारे में, word2vec के बारे में। अब आ, बहुत ही अमेजिंग टेक्निक्स है पूरा का पूरा ये चीज, बट आपको ये तो समझना है इसमें डिफरेंसेस क्या होते हैं, ठीक है। word2vec कब यूज करना है, स्किप ग्राम कब यूज करना है, ठीक है। और सबसे बेहतरीन चीज है, जैसे जैसे आप इसका डेटा भी इंक्रीज करते जाएँगे ये मॉडल का परफॉर्मेंस भी बढ़ता जाएगा, ठीक है। अगर आपको और डायमेंशन चाहिए तो डेफिनेटली इसका विंडो साइज बढ़ाते जाइए और अपने आप हो जाएगा, ठीक है।
बट अगर मेरे को बात करना है, सिंपल डिफरेंस देना है, when should we apply CBOW और skip-gram, CBOW और skip-gram, कौन सा आपको अप्लाई करना चाहिए, ठीक है। और आगे वाले जितने भी embedding टेक्निक्स देखेंगे आप इसके बेसिस में ही होंगे। जब भी आपके पास थोड़ा स्मॉल डेटा सेट है तो आप डेफिनेटली CBOW यूज करिएगा, ठीक है। और जब आपके पास ह्यूज डेटा सेट है तो it is good that we use skip-gram, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरा। एक और टॉपिक हम लोग स्पेसिफिकली बात कर सकते हैं, that is with respect to advantages and disadvantages. तो आई होप skip-gram भी समझ में आ गया। कुछ नहीं है, बस reverse of this neural network है और ट्रेनिंग ऐसे ही चलते जाएगा। एक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि skip-gram के केस में आउटपुट डायमेंशन क्या होगा। इस केस में आप देख पा रहे हैं कि हर एक हर एक हर एक जो आउटपुट होगा वो बेसिकली फाइव डायमेंशन वेक्टर से दिख जाएगा, क्योंकि ये विंडो साइज हम लोगों का फाइव है। तो फाइव जो फीचर रिप्रेजेंटेशन है वो पर्टिकुलर वैल्यू फाइव है, ठीक है। अब आ, एक लास्ट चीज बात करते हैं with respect to advantages, advantages of word2vec. Disadvantages तो कुछ है नहीं, क्योंकि सारा जो प्रॉब्लम है जो CBOW sorry T F I D F BOW वो सब में सॉल्व होता है, तो इससे सॉल्व हो ही जाता है। एक है स्पार्स मैट्रिक्स। अब स्पार्स मैट्रिक्स क्या है, यहां पे नहीं होता है। Instead this sparse matrix is getting converted to dense matrix, तो ओवरफिटिंग होने का चांसेस नहीं है। सेकेंड जो है वो होता है semantic info is getting captured, ठीक है, semantic info is getting captured, ठीक है। थर्ड जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है वोकैबुलरी साइज, वोकैबुलरी साइज, ठीक है। आपका आ, जो वोकैबुलरी साइज है वो मतलब fix set of dimensions, fix set of dimension vectors है, ठीक है, fix set of dimension vectors है, ठीक है। जैसे गूगल Word2vec है वो 300 डायमेंशन में आता है, उसका भी मैं एग्जांपल दिखाऊंगा। और out of vocabulary is also solve, क्योंकि हर एक वेक्टर को एक अलग तरीके से ही दिखाता है और पूरा का पूरा वर्ड्स कैप्चर हो जाता है Word2vec में। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। हम लोग ने इस वीडियो में बात किया CBOW और skip-gram के बारे में, और ये भी बता दिया कि Word2vec मॉडल्स कैसे स्क्रैच से ट्रेन होता है। कोशिश किया हूँ मैं ज़्यादा से ज़्यादा सब कुछ समझाने का, बट uh, आने वाले वीडियो में एक और टॉपिक है जिसको हम लोग बोलते हैं एवरेज Word2vec, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। This was it for my side. I hope you like this particular video. I will see you all in the next video. Thank you. Take care.